The economic decision rule. Economic decision rule क्या है? हमने अब तक जितनी चीज़ों को डिस्कस किया उसके तहत अगर हम कहें कि वो फैक्टर्स जिनके तहत जितने इकोनॉमिक एजेंट मार्केट में मौजूद हैं, सोसाइटी में मौजूद हैं, वो अपने फैसले करते हैं मार्केट्स को चलाने में और अपनी यूटिलिटी को बढ़ावा देने में, तो उसमें वो जो एक बुनियादी असूल वज़ा करते हैं और लेके चलते हैं उनको हम कहेंगे कि इकोनॉमिक डिसीजन रूल्स। अब इकोनॉमिक डिसीजन रूल्स क्या हो सकते हैं? तो हम कहते हैं कि basically they are the principles to make rational decisions by individuals and the business. अब रैशनल होना क्या कहलाता है तो और रैशनल किस चीज़ के बारे में हुआ जाएगा? तो हम इसमें बुनियादी तौर पे जो बात करते हैं वो ये कहते हैं कि कोई भी इकोनॉमिक एजेंट आइदर कंज्यूमर और आइदर प्रोड्यूसर, वो जो भी अपना फैसला करे उसके लिए वो कौन सी कॉस्ट्स या जिसको हम कहें लागत का हिसाब किताब करेगा, वो किन खर्चों या अखराजात को मद्देनज़र रखेगा और इनको देखते हुए वो रेलिवेंट कौन सी प्राइसेस को लेके चलेगा, वो देखना जो है हमारा इकोनॉमिक डिसीजन रूल कहलाएगा। इकोनॉमिक डिसीजन रूल्स में हमारे पास जो भी लागत आती है या बेनिफिट होगा या आउटपुट होगा उसको हम टोटल की फॉर्म में नहीं देखेंगे। इसलिए इसके डिसीजंस के लिए अगर हम देखें तो हमारे पास बुनियादी तौर पर इसके चार फीचर्स बनते हैं। उन चार फीचर्स में अगर हम देखें कि हमारे पास सबसे पहला कौन सा आता है, तो हम अगर उसमें सबसे पहले देखें तो हमें एक चीज़ का हिसाब देखना है, that is called the opportunity cost. Opportunity cost ये कहती है कि इकोनॉमिक एजेंट्स को ये मालूम होना चाहिए कि कोई भी चीज़ जिसे वो पैदावार में इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक से ज़्यादा जगहों पर इस्तेमाल हो सकती है, और आज उसको अगर वो एक जगह पर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी बजाय किसी और मंसूबे या किसी और जगह पे इस्तेमाल करने में हो सकता है वो ज़्यादा पैदावार दे। तो वो वाली पैदावार जो वो एक मंसूबे में नहीं ले पा रहे वो उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहलाएगी और ये उन्हें मालूम होना चाहिए। और इसके साथ साथ दूसरी चीज़ जो है वो होना चाहिए कि वो रैशनैलिटी क्या चीज़ है। रैशनली में अगर हम देखें तो इंडिविजुअल्स और मार्केट फोर्सेस की रैशनैलिटी ये कहती है कि जितने इंडिविजुअल्स हैं वो अपना यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं। जो प्रोड्यूसर है वो हमेशा चाहेगा कि उसकी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा हो, वो अपना नफ़ा ज़्यादा से ज़्यादा करना चाह रहा होगा, और ये सेल्फ मोटिवेशन या सेल्फ इंटरेस्ट जो है इकोनॉमिक्स की टर्म में अगर हम कहें तो हम इसको जायज़ गिनते हैं कि ये उसका रैशनल डिसीजन है।
और इस रैशनैलिटी के डिसीजंस को करने के लिए वो बाकायदा तौर पर अपनी लागत, अपना नफ़ा, अपनी पैदावार को सही तरीके से असेस कर सके, मेज़र कर सके और उसको पता हो कि इस सारी मेजरमेंट के तहत मेरी टोटल लागत कितनी बनेगी और क्या हिसाब किताब होगा, और उसको अपने नफ़े का भी हिसाब किताब लगाना आता हो। और इन हिसाब किताब में जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि उसमें वो एक दफ़ा अगर एक शख्स अपनी फैक्ट्री लगा चुका है या एक ज़मींदार अपने खेतों पर काम कर रहा है, अगर हम दोनों मिसालों को लेके चलें तो आज के दौर में अगर उसको जो फैसला करना है that will be called the marginal analysis, because the cost that has been incurred in the form of purchase of the land, purchase of the machinery or the installation of the factory, that will be called the sunk cost. But how much to produce के लिए जो उसको फैसला करना है वो उसे आज देखना है कि वो पैदावारी लागत जो मुझे अब लगानी है खाद की शक्ल में, मुझे लगानी है केमिकल्स की शक्ल में, मुझे लगानी है किसी और फॉर्म में, मैंने उसका हिसाब देखना है और वो वाली मजदूरी या लागत जो मैंने आज अपने वर्कर को देनी है। तो ये जो एडिशनल हम इसको कहें या मार्जिनल कहें या इंक्रीमेंटल कहें, तो हमारी इकोनॉमिक डिसीजन रूल्स में जो लागत हमारे हिसाब किताब के असेसमेंट में आएगी that will be called marginal analysis, and we will be dealing here with marginal costs, marginal productivity, marginal benefits and like this the marginal utility. जो एक और सबसे बड़ा अहम फैक्टर होगा that will be called the time horizon. अब टाइम होराइजन में यह है कि एक पैदावार के लागत में अगर हम देखें तो जो पाँच साल के अरसे की पैदावारी लागत है वो और होगी, जो एक साल के लिए है वो और होगी। उसी को अगर हम दस साल के स्पैन के ऊपर तय करेंगे तो वो कुछ डिफरेंट हो सकती है। तो इन दो तीन अदवार को देखते हुए हम इसको तकसीम करते हैं कि either short run either long run. तो जिस भी डिसीजन को हमने करना है, हमें अगर लॉन्ग रन का डिसीजन करना है तो लॉन्ग रन के पैरामीटर्स को लेके चलना होगा। हमें अगर शॉर्ट रन की पैदावार और प्रॉफिट्स का हिसाब किताब करना है तो शॉर्ट रन को लेके चलना होगा। और टाइम होराइजन के साथ एक दूसरा फैक्टर ये है कि अगर हम आज कोई फैसला कर रहे हैं तो उसके लिए जो प्राइसेस या बेनिफिट्स या आउटपुट ले रहे हैं उसके लिए प्राइसेस का या लागत का हिसाब किताब आज के दौर का लगाना होगा। जो कीमत आज अगर आप कोई चीज़ ख़रीदने जा रहे हैं तो जो उसकी आज की कीमत है उसको आपने देखना है, और अगर वही चीज़ आज से तीन माह के बाद मार्केट में प्रोडक्शन आउटपुट होगी तो जो उस वक्त की लागत या आउटपुट होगा हमें उसके ऊपर असेसमेंट करना होगा। तो जो वक्त के मुकर्ररा के ऊपर अवेलेबिलिटी होगी वो हमारे टाइम होराइजन के तहत आएगी। और इन चारों फीचर्स को अगर हम इकट्ठा करें तो इन चारों का नॉलेज।
इकोनॉमिक एजेंट्स के पास होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो दुरुस्त फैसला कर सके, रैशनल फैसला कर सके और अपने बेनिफिट के तौर पर एक अच्छा फैसला करके प्रोडक्शन को फ्लो में लेके जा सके। अगर इन चारों चीज़ों का इंफॉर्मेशन उसके पास मुकम्मल नहीं होती किसी भी वजह से, जिसे हम एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन भी कहते हैं, तो ये मुमकिन है कि वक्ती तौर पे उसका फ़ैसला हमें दुरुस्त लगे, लेकिन इन द लॉन्ग रन उसको नुकसान हो सकता है। वो किसी ऐसी चीज़ की पैदावार या प्रोडक्शन कर सकता है कि जिसको आज वो ज़्यादा तादाद में पैदा कर ले, लेकिन मार्केट में उसकी डिमांड ना हो तो वो इन्वेंट्री की फॉर्म में उसको लॉस हो सकता है, या वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में किसी ऐसा टेक्नोलॉजी को एक्सेप्ट कर ले जो कल को अवेलेबल ना हो या जिसकी लागत बहुत ज़्यादा हो, तो उससे उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ सकती है। तो ये चारों इंफॉर्मेशंस का हमारी मार्केट की फोर्सेस के लिए मुहैया होना और दुरुस्त होना और सही असेसमेंट होना बहुत ज़रूरी होता है।